हेलो दोस्तों, Kavita Kitchen Recipes में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाएंगे Mumbai style चटपटा तवा पुलाव। तवा पुलाव Mumbai का बहुत ही फेमस स्ट्रीट फूड है और इसे बनाना इतना आसान है कि देखते ही सोचेंगे कि हम इसे रोज़ बना सकते हैं। बस साधारण मसाले और थोड़े बहुत सब्जियों की ज़रूरत होती है, बाकी इसमें स्पेशल ऐसा कुछ भी नहीं है। और यकीन मानिए इतना ज़्यादा टेस्टी ये तवा पुलाव बनके तैयार होता है ना कि आप इसे बार-बार खाना पसंद करेंगे। तो आइए देखते हैं कैसे बनाते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर मिक्सिंग बाउल में उबले हुए बासमती राइस लिए हैं। चावल को मैंने एक घंटे पहले ही उबाल कर ठंडा होने के लिए रख दिया था। आप चाहे तो इसे बचे हुए चावल से भी बना सकते हैं। इसके बाद गैस ऑन करके पैन गरम करेंगे और इसमें लगभग दो से तीन चम्मच तेल डालेंगे। जैसे तेल हल्का सा गर्म हो जाएगा हम इसमें आधा चम्मच जीरा डालेंगे और इसके साथ ही डालेंगे थोड़े बहुत खड़े मसाले। तो मैंने यहाँ पर दो से तीन तेज़पत्ता लिया है। इसके साथ ही लिया है तीन से चार लौंग, तीन से चार काली मिर्च और दो दालचीनी का टुकड़ा, इसे भी हम डाल देंगे और इन दोनों को अच्छे से फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर जीरा और तेज़पत्ता लगभग अच्छे से फ्राई हो चुका है। तो अब हम इसमें एक मीडियम साइज़ का कटा हुआ प्याज डालेंगे। इसके साथ ही दो से तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे। मिला देंगे इसे अच्छे से। और अब हम मीडियम फ्लेम पे प्याज को लगभग तीन से चार मिनट के लिए पकाएंगे, यानी कि जब तक प्याज जो है हल्का सा सॉफ्ट ना हो तब तक हम इसे पकाएंगे। चार से पाँच मिनट के लगभग हो चुके हैं और आप देख सकते हैं प्याज यहाँ पर अच्छे से फ्राई हो चुका है। तो अब हम इसमें दो मीडियम साइज़ के कटे हुए टमाटर ऐड करेंगे। मिला देंगे टमाटर को प्याज वगैरह के साथ अच्छे से। तो देखिए यहाँ पर इस तरह से टमाटर को हम अच्छे से मिक्स करेंगे और इसके बाद हम इसमें आधा चम्मच नमक डालेंगे। नमक डालने से टमाटर जो है वो जल्दी सॉफ्ट होता है, इसीलिए मैंने यहाँ पर नमक का इस्तेमाल किया है। मिक्स करेंगे नमक को प्याज और टमाटर के साथ अच्छे से। और इसके बाद हम टमाटर को कवर करके लगभग चार से पाँच मिनट के लिए पकाएंगे, यानी कि जब तक टमाटर जो अच्छे से गल ना जाए तब तक हम इसे पकाएंगे। तो चार से पाँच मिनट के लगभग हो चुके हैं और आप देख सकते हैं टमाटर यहाँ पर काफ़ी अच्छे से पक चुका है। इसे फिर से एक बार अच्छे से मिक्स करेंगे और इसके बाद हम इसमें कुछ सब्जियां ऐड करेंगे। तो सब्जियों में मैंने यहाँ पर लिया है लगभग आधा कटोरी कटा हुआ गाजर। इसके साथ ही डालेंगे आधा कटोरी कटी हुई शिमला मिर्च। और इसके बाद मैंने यहाँ पर लिया है लगभग आधा कटोरी हरा मटर, इसे भी डाल देंगे। तो मैंने यहाँ पर ये फ्रोज़न मटर लिए हैं, आप चाहे तो फ्रेश मटर का भी यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। मिला देंगे सब्जियों को अच्छे से। तो देखिए यहाँ पर इस तरह से सभी सब्जियों को हम प्याज और टमाटर के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे और इसके बाद हम कवर करके लो टू मीडियम फ्लेम पे सब्जी को हम अच्छे से पकाएंगे।
चार से पाँच मिनट के बाद सब्जियों को चेक करेंगे। तो देखिए सब्जियाँ यहाँ पर हल्की सी सॉफ्ट हो चुकी है। अब हम इसमें एक चम्मच कद्दूकस किया हुआ अदरक और लहसुन डालेंगे। मिला देंगे अदरक और लहसुन को सब्जियों के साथ अच्छे से और अदरक और लहसुन को हम लगभग सब्जियों के साथ एक से दो मिनट के लिए फ्राई करेंगे ताकि इसका कच्चापन चला जाए। तो देखिए यहाँ पर अदरक और लहसुन भी अच्छे से फ्राई हो चुका है। तो अब हम इसमें कुछ सूखे मसाले ऐड करेंगे। एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच पाव भाजी मसाला। तवा पुलाव में पाव भाजी मसाला ज़रूर डालते हैं, इसीलिए मैंने यहाँ पर पाव भाजी मसाला का भी इस्तेमाल किया है। आप चाहे तो इसमें नॉर्मल मसाला भी डाल सकते हैं। इसके साथ ही मैंने यहाँ पर डाली है एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर। मिला देंगे मसाला को सब्जियों के साथ अच्छे से। मसालों को मीडियम फ्लेम पे दो मिनट के लिए फ्राई करेंगे। तो देखिए यहाँ पर मसाले अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। तो अब हम इसमें लगभग आधा कप पानी ऐड करेंगे। पानी डालने से क्या होता है कि मसाले जो है बिल्कुल भी नहीं जलते और साथ ही सब्जियाँ जो थोड़ी बहुत पकना बाकी होता है ना, वो भी पक जाती है। इसीलिए मैंने यहाँ पर आधे कप पानी का इस्तेमाल किया है। मिक्स करेंगे सभी चीज़ों को अच्छे से और इसके बाद हम इसमें दो मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू को कट करके डालेंगे। मिला देंगे आलू को मसालों के साथ अच्छे से। तो देखिए यहाँ पर आलू को हम सभी मसाले और सब्जियों के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे और इसके बाद हम इसे कवर करके लगभग दो मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे। दो मिनट के बाद हम इसका ढक्कन हटाएंगे। तो देखिए सब्जियां और मसाले यहाँ पर अच्छे से पक चुके हैं। तो अब हम इसमें उबले हुए चावल ऐड करेंगे, जिसे हमने पहले ही उबाल कर ठंडा करके रखा है। मिला देंगे चावल को अच्छे से। तो फ्रेंड, जब भी आप कोई तवा पुलाव या फ्राइड राइस बनाएंगे तो इसके एक घंटा या आधा घंटा पहले ही चावल को उबाल कर इस तरह से ठंडा करके रखें। ऐसा करने से क्या होता है कि चावल जो है बिल्कुल खिले खिले बन जाते हैं और जब हम इसे मिक्स करते हैं तो उस टाइम में वो ठंडा रहते हैं और इसके कारण टूटने की संभावना भी कम होती है। इसके बाद हम इसमें आधा चम्मच नमक डालेंगे, मिला देंगे नमक को अच्छे से। ध्यान रखें हमने पहले भी चावल को पकाते समय नमक का इस्तेमाल किया था, इसलिए नमक को हम हिसाब से ही डालें। साथ ही मैंने यहाँ पर एक नींबू का रस लिया है, इसे भी डाल देंगे। तवा पुलाव में नींबू का फ्लेवर बहुत ही बढ़िया लगता है, इसलिए मैंने यहाँ पर एक नींबू का रस डाला है। मिक्स करेंगे इसे सभी चावल के साथ अच्छे से।
तवा पुलाव को फ्राई करते हुए लगभग चार से पाँच मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं तवा पुलाव यहाँ पर बहुत ही अच्छे से फ्राई हो चुका है। हमने यहाँ पर सब्जियों को ऑलरेडी अच्छे से पका लिया था और चावल भी पहले से उबाले हुए थे, तो इसलिए तवा पुलाव जल्दी बन के तैयार हो जाते हैं। और आप देख सकते हैं बिल्कुल खिला खिला और कलरफुल बन के तैयार हो गया है। तो अब हम गैस को बंद करेंगे और लास्ट में इसके ऊपर थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता डालेंगे और अब हम चलते हैं इसे सर्व करने के प्रोसेस में। और लीजिए हमारा गर्मा गर्म चटपटा तवा पुलाव सर्व करने के लिए बिल्कुल तैयार है। आप इसे किसी भी रायते या सलाद के साथ सर्व कर सकते हैं। लंच हो या डिनर, आप इस तवा पुलाव को कभी भी बना सकते हैं। काफ़ी आसान, टेस्टी और कम समय में बनने वाली रेसिपी है। आप इस तवा पुलाव की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। ऐसी ही नई नई और आसान रेसिपीज़ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलती हूँ मैं आपको एक और वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।